ये क्या हो गया भाई हमारे टायर को? ओ भाई ये क्या हो गया हमारे Jimny के टायर को? है ना भाई, अलग से रोड दे रखी है, ये जो रोड है ना,
इंडिकेटर तो इस पे लिख नहीं रहा है अंदर।
ए तेरा भला हो जाए, चाइनीज जुगाड़ चाइनीज जुगाड़ ही होता है भाई साहब। भाई दिमाग थोड़ा सा ना खराब सा हो गया। देखो यार, कुछ भी काम आप कराते हो ना यार और वो गलत पड़ जाए तो थोड़ा सा हो जाता है यार मूड सा खराब। वो कहते हैं ना, नमाज पढ़ने गए थे रोजे गले पड़ गए। भाई की फॉर्च्यूनर पे नंबर बहुत प्यारा है, HNQ 22 number. लेकिन भाई अब ये नंबर सिर्फ इस फॉर्च्यूनर पे रहेगा। ये नंबर्स जो हैं भाई अब आगे ट्रांसफ़र नहीं हो रहे, बंद हो गए हैं भाई ये ट्रांसफ़र होने। हरियाणा में स्पेशल, हरियाणा में बंद है, पंजाब में बंद है, और काफ़ी लोग जो हैं वो पंजाब में करा रहे हैं इधर उधर झोल झाल करके। तो भाई प्लीज़ उस झोल में मत फंसना। चंडीगढ़ में हो रहे हैं अभी ट्रांसफ़र, ठीक है, आपका दिल्ली में हो रहे हैं, आपके राजस्थान में हो रहे हैं, और राजस्थान में आजकल आप देख ही रहे होगे बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं नंबर, बहुत ज़्यादा गाड़ियों पे भी दिख रहे हैं ये नंबर। तो भाई जहाँ जहाँ हो रहे हैं वहाँ वहाँ तो भाई पूरी वैल्यू है भाई इस नंबर की। ऐसे भाई अच्छे तो लगते थे देखो यार, है ना, विंटेज नंबर्स हाँ कर देने चाहिए यार, जिस जिसके पास है यार, कमाल, उन्होंने इतना संभाल के रखा है, धरोहर बना के रखा है यार इन नंबर्स को, तो यार बंद नहीं करने चाहिए थे ऐसे। खैर कोई नहीं भाई, सबको एक समान भी तो रखना है ना। और 2018 में मौका भी दिया गया था कि भाई आप अपने नंबर सरेंडर कर दो और बदले में सेम नंबर। जी हाँ, गवर्नमेंट ने पॉलिसी निकाली थी कि आप अपना ये नंबर सरेंडर कर दीजिए और बदले में ना आपको सेम ही नंबर दे देंगे हम, किसी भी रनिंग सीरीज में आपको जिसमें अवेलेबल होगा मिल जाएगा, वो फ्री ऑफ कॉस्ट था, आप ये जमा कराओ और दूसरा ले जाओ। लेकिन अब ये नंबर भाई जिस गाड़ी पे है, जिसके नाम है, उसी पे ही खत्म हो जाएंगे। केस चल रहा है अभी, पेंडिंग है भाई, देखो क्या कभी क्या रिजल्ट आएगा। फिलहाल तो भाई नहीं ट्रांसफर हो सकते। कई बार आप पूछते हो ना विक्रम भाई ये वाले नंबर ये, तो भाई ये नहीं हो रहे हैं, जहाँ हो रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया। ओके हेलो जी, welcome back to channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, फुल मजे में लाइफ को एंजॉय कर रहे होगे। भाई जैसे आज मैं Jimny में बैठा ना, बैठते मैंने देखा यार कि जो स्टीयरिंग है Jimny का थोड़ा सा दाएं बाएं हो रखा है, मतलब सीधा करके चला रहा हूँ ना तो सीधा नहीं है, ये थोड़ा सा यूं है। तो मैं समझ गया भाई गाड़ी की हल्की सी जो है वो लाइन आउट हो चुकी है। तो भाई उस लाइन को लाइन में लाने के लिए हमारे को जाना पड़ेगा भाई इसकी अलाइनमेंट ठीक कराने के लिए। और अगर अलाइनमेंट टाइम पे ठीक नहीं करे तो गाड़ी क्या करेगी आप बताओ। मैं तो बताता ही बताता हूँ ना, आप बताओ। इतनी बार जो मैंने बताया है कि अगर गाड़ी की लाइन आउट होती है तो क्या होता है। चलो कोई नहीं, बता देता हूँ मैं। टायर खा जाती है गाड़ी, एक साइड से टायर खाना स्टार्ट करते हैं, थोड़े रन में नहीं, लेकिन कई बार जब आप मान लो एक लंबे रन पे चले गए ना 500 किलोमीटर में और जबरदस्त लाइन आउट है गाड़ी की, खैर इसकी तो इतनी ज्यादा नहीं है, देखो सीधी चल रही है, स्टीयरिंग का ही थोड़ा सा ये है, तो उस सिचुएशन में भाई लगातार चलते ही गाड़ी के टायर खत्म हो जाते हैं। तो भाई गाड़ी में जब भी कोई छोटा मोटा आपको लगे ना ऊंच नीच हो रही है तो तुरंत चेक करा लो भाई साहब, सही रहता है। प्रॉब्लम को लंबी रखोगे तो भाई बिल भी लंबा बनेगा।
क्योंकि टायर अगर घिस गए तो फिर टायर नए डलवाने पड़ेंगे, है ना। और एक यही नहीं है, एक दिक्कत और भी है छोटी सी। हमने देखो अपनी गाड़ी के अंदर लगवा रखा है TPMS, ठीक है। तो जो ये रियर वाला राइट साइड का है ना, जहाँ 32 PSI दिखा रहा है, इसमें भाई हमेशा ज़्यादा रहता है, सारे बराबर करता हूँ मैं, लेकिन इस वाले सेंसर में बहुत ज़्यादा रहता है। इसमें भी चेक कराएंगे कि इस वाले सेंसर में दिक्कत है क्या है। पहले तो ना इसकी एक्यूरेट हवा चेक करेंगे कि ये 32 दिखा रहा है, उनकी भैया की मशीन में भी 32 दिखा रहा है, नहीं दिखा रहा है। सारे सेंसर एक बार चेक हो जाएंगे ना तो वो भी ठीक है कि सेंसर सही दिखा रहे हैं या नहीं दिखा रहे हैं। क्योंकि मैं Jimny में हवा रखता हूँ भाई 28, ज़्यादा हवा नहीं रखता। और जिप्सी के अंदर तो भाई 20, 22, 18 ये रखनी चाहिए थी, क्योंकि वो कूदती बहुत ज़्यादा ना, कमानी है ना उसमें, तो ये चीज़ है। थार के अंदर भी भाई मैं 25, हाँ 25 तक ही रखता था, 25 28 के बीच में, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा रखो तो फिर गाड़ी कूदती है, वजन नहीं है ना गाड़ी के अंदर, हल्की गाड़ी है ना वजन में, इसीलिए। और अपनी नैनो में भाई साहब गजब चीज़ बन रही है। कल मैं देख के आया था, आपने वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लो उसको। मुझसे तो मैंने देख के एक बार लगा है गलत पंगा तो नहीं ले लिया, पर गलत पंगा नहीं लिया भाई, अपने को पूरा विश्वास अपने शौकीन भाई पे, मस्त चीज़ बना के देंगे। और जो वो बम्पर आपको बड़ा या कुछ अलग दिख रहा है ना, कह रहे सिंपल, वो वैसा नहीं है भाई, उसको बनने दो एक बारी, ठीक है। वो वैसा नहीं है जैसा आप सोच रहे हो, कुछ अलग है। कुछ भाइयों ने इमेजिन कर लिया, कुछ ने इमेजिन नहीं किया, तो भाई चीज़ एक बार बन के निकलने दो, फिर देखो क्या मस्त चीज़ निकल के आएगी। बस अब उसकी शेपिंग जो होती है ना वो स्टार्ट हो गई है, दो एक दिन में अपनी वापस आ जाएगी। और कलर का ऑप्शन बता दो यार कि अपने को नैनो के ऊपर कौन सा कलर करना चाहिए, परमानेंट कोई कलर करा दूं या रैप कराऊं, बताओ। तो भाई निखिल भाई ने ना अपना जो ऐप है इसमें ना डीबग करवा दिया। अब निखिल भाई ये डीबग तो हो गया, डीबग होते इसके तो एक की तो रीडिंग बहुत कम चली गई, जिसकी ज्यादा आ रही थी उसकी उतनी है।
कोई बात नहीं, अभी आप कोई बात नहीं, अभी अभी टॉपअप कर देंगे, सही हो जाएगा।
अच्छा क्यों करता है ऐसे, ये बताओ ना एक बारी एकदम से।
सेंसर थोड़ा सा सेंसिटिव है।
कुछ ज्यादा सेंसिटिव है सेंसर, <laughs> नाजुक है, छुई मुई सा है, एकदम से ठंडा हो जाता है, एकदम से गर्म हो जाता है। तो इस पे थोड़ा सा टाइम लगा के विश्वास करूं, एकदम से मतलब पैनिक ना हो ये बंदा ना।
हाँ, ऐसे कोई पैनिक होने की जरूरत
हुआ मेरे साथ ऐसे, पता कैसे हुआ, अभी आपको दिखाता हूँ। देखो मैं हाईवे पे चल रहा था, मेरे को लगा हवा बहुत ज्यादा है, मैंने एकदम से देखो भाई स्कॉर्पियन के सेंसर है, मैंने हवा निकाल दी। <laughs> अब ये देख लो कहाँ पहुंच गई, 30, 31, 29, 29। नहीं तो एन के अंदर तो मैं रखता हूँ 35 मिनिमम, लो प्रोफाइल है ना।
कोई बात नहीं, इसको नहीं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है,
हाँ, और इसके अंदर मैं रखता हूँ 28, 28।
परफेक्ट है, क्योंकि सिंगल ही चलती हो यूजुअली आप, जंप नहीं होगी
हाँ हाँ हाँ, सिंगल 2 भी चले 4 भी चले, पर जंप नहीं मारती ना फिर उसमें।
नहीं।
हाँ हल्की है तो इसी वजह से। नहीं पूरा खाली करा दो एक बारी, खाली करा के भरवा दो यार, इसमें ना मज़ा सा आ जाएगा, तो मैच हो जाएगा। मेरे को ये चेक करनी है, ये 32 वाली आपकी मशीन में भी 32 आएगी या नहीं आएगी, मेरे को मेनली ये चेक करना है इसमें। Jimny का नंबर लगेगा अभी। सतीश भाई पूछते कि क्रॉसिंग भी कर दें क्या टायरों की। माँ चौथी बार टायर चेंज हो रही है हमारी Jimny के। एक बार सतीश भाई पहले ना ओ नाइट्रोजन चेक होएगी, ठीक है, उसके बाद ना, खाली कर दो बिल्कुल। पहले चेक करना है, देखना है इस वाले में हवा कितनी है। इसमें आनी चाहिए 32, फिर तो सेंसर ठीक है, नहीं तो फिर सेंसर डरा रहा है। <laughs> आगे पीछे की जरूरत तो नहीं, मेरे को तो नहीं लगता अभी आगे पीछे की जरूरत है। ठीक है भाई, अगर आपने ध्यान ना दिया हो तो अपनी गाड़ी में भाई योकोहामा डल चुका है। कई भाई ध्यान दे लेते हैं, कई भाई बहुत ध्यान रखते हैं, और कई भाई बिल्कुल ध्यान रखते हैं। हाँ भाई ठीक है, तो लगा दी। तो मैं चेक कर लेता हूँ वहाँ कितनी आ रही है। कितनी आ रही है? 30 आ रही है, सेंसर 32 दिखा रहा है। कोई नहीं, इसको भर मत, भर मत, खाली करनी है। सारे चारों टायर खाली कर दो, दोबारा भरी जाएगी। नाइट्रोजन के साथ हवा मिक्स हो जाए सतीश भाई, ऐसे होता तो नहीं होता, फर्क नहीं पड़ता, पर कुछ ज्यादा गर्म हो गई। सारी नलियां खोल दे भाई, वाल खोल दे, बिल्कुल डाउन कर दो इसको, नीचे ले आओ बिल्कुल तली में। हाँ हाँ खोल दे खोल दे, कोई दिक्कत नहीं है, उठ जाएगी। अरे उठ जाएगी, अरे पक्का उठ जाएगी, पिछली बार भी उठ गई थी। ओ भाई ये क्या हो गया हमारी Jimny के टायर को है। ओ भाई साहब बिल्कुल नीचे, ग्राउंड क्लियरेंस तो बची ही नहीं। हैचबैक जितनी तो ग्राउंड क्लियरेंस हो गई। क्या हुआ इन टायरों को? हैं, कुछ नहीं हुआ भाई, मैंने पूरी हवा निकलवा दी बिल्कुल इनकी। अब इसमें दोबारा से नाइट्रोजन फिल करेंगे। लो भाई हवा भरनी चालू हो गई और अपडेट भी हो गया साथ ही साथ। देखो 30 करवा रहा हूँ अब मैं। वहाँ उन्होंने सिस्टम में 31 भरी है, क्योंकि थोड़ी बहुत 1-1.5 पाउंड तो रह जाती है ना भाई, पाइप में भी रहती है ना, तो ये थोड़ा फर्क है। और भाई ये सेंसर का और यूँ मान लो मशीन का एक आधे पॉइंट का ऊपर नीचे चलता है, तो खैर इसकी इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पर यूँ है कि बस मोटा मोटा अपने को अंदाज़ा सा रहता है कि ओवर ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल ही ज़्यादा कम नहीं होनी चाहिए। एक पंक्चर का पता लग जाता है अगर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, और बहुत ज़्यादा हो रही है अगर आप हाईवे पे बहुत ज़्यादा हवा लेके चल रहे हो तो उस सिचुएशन में भी सही रहता है। अगर ये नहीं होगा तो भाई आपकी गाड़ी का ना टायर फट जाएगा भैया। जो हाईवे पे टायर फटते हैं ना, हाईवे पे कहते हैं ना बढ़िया चल रही थी, कोई दिक्कत नहीं आ रही थी, दिक्कत आ रही थी भाई आपकी गाड़ी के अंदर जो टायर प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा था, इसलिए फटा भाई। और एक चीज़ और, जब भी आप अपनी गाड़ी की भाई अलाइनमेंट बैलेंसिंग करवाने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले आपकी गाड़ी के जो टायर प्रेशर है वो चेक होने बहुत ज़रूरी है। उसी के बाद ही भाई बैलेंसिंग करवाना, प्रॉपर हवा चेक होने के बाद, और उसी के बाद अपनी गाड़ी की अलाइनमेंट करवाना। तो अगर इन चीज़ों का ध्यान रखोगे ना भाई, तो ऐसे हाईवे पे माथा पकड़ के हुए ये क्या हो गया भाई हमारे टायर को, ये सिचुएशन नहीं आएगी, समझे। तो ध्यान रखना भाई। देखो वही बात है, देखो जितना ज्ञान अपने पास है अपन तो भाई बरोबर आपके साथ शेयर करते हैं, ठीक है ना। तो कोई भी काम छोटा मोटा बड़ा जैसे भी होता है, गाड़ी के अंदर भाई बड़े बड़े काम भी होते हैं, छोटे छोटे भी होते हैं, सर्विस रिलेटेड भी होते हैं, टायर से रिलेटेड भी होते हैं, और भी गाड़ी की मेंटेनेंस रिलेटेड होते हैं। तो भाई अपन तो आपके साथ सारे शेयर करते हैं। गाड़ी के अंदर दो दो तरह की भाई ग्राउंड क्लियरेंस होगी, इधर इसकी प्रॉपर ग्राउंड क्लियरेंस है और उधर इसकी हैचबैक की ग्राउंड क्लियरेंस है। कोई नहीं, चचा भी हवा भर देगा इसके अंदर मस्त वाली, ठीक है ना। तो ये भी बराबर ग्राउंड क्लियरेंस पे आ जाएगी। देखो भाई वहाँ पे हवा भरी जा रही है और यहाँ पे धीरे धीरे साथ के साथ अपडेट हो रही है। 24 PSI तक आ गई है, उस वाले में आ गया 28, पीछे दोनों में 30, स्टपनी में 30, इसमें भी 28 नहीं है, इसमें भी बढ़वाऊंगा।
बढ़ाएंगे इसमें भी। आगे तो इंजन का थोड़ा वजन रहता है ना, आगे तो फिर भी थोड़ा सा 2 पौंड ज़्यादा चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। भाई भाई अपने सतीश भाई की बारी। हाँ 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 हाँ, वो वाला बंद कर दिया करो, स्टार्ट स्टॉप तो बैठते ही बंद कर दिया करो, लो तभी बंद हो जाती है। कितनी आउट है सतीश भाई? हल्की सी है ना, मेन तो स्टेयरिंग का है। हाँ स्टेयरिंग हल्का सा हो रहा है, लाइन तो इतनी आउट नहीं है, पर भाई वो भी तो हो जाता है ना दिक्कत यहाँ दिमाग में, यहाँ तो दिक्कत करता है ना कि भाई ऐसे क्यों हो रहा है। ले भाई ट्रायल भी कराए, थोड़ा सा इतना ही डाउन है, है ना, इतना ही टेढ़ा ना, छेड़ नहीं रहा मैं, यहीं रखूंगा, आपको लगा मैं छेड़ दूंगा। <laughs> ना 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 ना, छेड़ता नहीं मैं। और इसकी सेटिंग अलग है भाई थोड़ी सी ना भाई, अलग से रोड दे रखी है, ये जो रोड है ना, ये भाई जो छेड़ रहा है, कर ले कर ले तू कर कर, ये वाली है, ये स्टेयरिंग की सेटिंग की है, ये वाली अलाइनमेंट की है इसकी पीछे वाली रोड ना, ठीक है।
हल्का सा और,
ये देखो भाई स्टीयरिंग वहां से वो, अरे अरे ज्यादा कर दिया, वापसी कर वापसी कर,
बस ज्यादा गया, वापसी कर, और करो।
थोड़ा वापस, उल्टा कर वापस, उल्टा कर,
अरे मैं बोलूंगा ठीक है, तू कर तो सही।
कर तो रानी।
और कर, और कर, हल्का सा और कर, बस।
हाँ सही है सही है, यहीं पे लॉक कर दे। ये चीज सही दे रखी है वैसे, अलग दे रखी है तो है, ये इकट्ठी होनी चाहिए सतीश भाई, ये ठीक है ना।
नहीं ये ठीक है सर, जिप्सी में था ना पहले ऐसे।
हाँ तो जिप्सी तो है यार। <laughs> हाँ सिस्टम तो वही है, बस बॉडी बंद होगी इसकी, है तो यार जिप्सी है। तो भाई अपना अलाइनमेंट का काम भाई कंप्लीट हो गया। आप देखो गाड़ी बिल्कुल सही सीधी चल रही है, स्टीयरिंग भी हमारा सीधा है, और बैलेंसिंग की अपने को जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि भाई रिसेंटली ही तो मैंने दोबारा से टायर चेंज कराए थे, आपको पता नहीं लगा ना इस बार। देख लो अब बता, याद करो यार कहाँ कौन से वीडियो में विक्रम भाई ने टायर चेंज कराए कि यार हमारे को पता नहीं लगा है। फिर मेरे को ये लगा कि यार बता तो दूं यार, है ना। हालांकि मैं इससे एक दो वीडियो पहले भी बता चुका हूँ, पर शायद आपने वो पार्ट स्किप कर दिया होगा, आप स्किप करके वीडियो देखते हो ना, इसलिए आपको पता नहीं लगा। बाकी गेस करो कितने दिन पहले डलाया होगा मैंने ये टायर, जो मैंने अभी बैलेंसिंग नहीं कराई। क्रॉसिंग की भी अपने को रिक्वायरमेंट नहीं, क्रॉसिंग जब होती ना जब 10,000 किलोमीटर ये सेम टायर चल जाते, आगे वाले पीछे, पीछे वाले आगे आ जाते, तो तब कराते हैं। बस ये छोटी सी चीज ध्यान रखना है टायर्स के लिए, आपको हर 10,000 किलोमीटर पर टायर्स की क्रॉसिंग करानी है आगे पीछे क्रॉसिंग में, और हर 5,000 पे अलाइनमेंट। और उससे पहले कहीं आपको लगे कि गाड़ी लेफ्ट की तरफ जा रही है या राइट की तरफ जा रही है, तो भाई अपना जाके गाड़ी की अलाइनमेंट चेक करवा लेना। और जो स्टीयरिंग चलते चलते ऐसे ऐसे कांपता है ना, ऐसे होता है, वो अलाइनमेंट की वजह से नहीं कांपता, वो बैलेंसिंग की वजह से होता है। जब टायर की बैलेंसिंग आउट होती है, प्रॉपर वेट्स नहीं होते जगह पे, तभी वो चीज होती है, ठीक है। और एक भाई का ना अलाइनमेंट से रिलेटेड 2-3 बार कमेंट आ लिया, मेरे को यही था जिस दिन मैं Jimny के अलाइनमेंट करवाने के लिए जाऊंगा ना, उसी दिन बातचीत करूंगा भाई से। अरे इधर से चलूंगा, आगे यहीं से ले लेता हूँ।
तो भाई की स्कॉर्पियन है, वो कह रहे हैं विक्रम भाई मेरी तो गाड़ी ना साइड खींच रही है। अब मैंने सतीश भाई से पूछा मैं यार क्या चीज़ है, तो वो बोले विक्रम भाई आपको पता है कि स्कॉर्पियन के अंदर कैस्टर तो दे नहीं रखा, खाली कैम्बर दे रखा है, और कैम्बर के साथ ही ना एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। तो उस सिचुएशन में क्या है, पहले आपको ये समझाता हूँ कैम्बर क्या होता है। अब मैं करवा रहा होता ना तो उस टाइम दिखाता, अब ऐसे था कैम्बर में क्या होता है, टायर ऐसे होता है ना यूं अंदर बाहर होने के लिए, ठीक है। कई बार गाड़ियों का होता नहीं यूं हो जाता है, होता है, तो वो कैम्बर आउट हो रखा होता है। जो कैस्टर की एडजस्टमेंट होती है वो होती है टायर के आगे पीछे, ठीक है। तो यूं यूं हो गया कैम्बर और ऐसे ऐसे हो गया आपका कैस्टर। तो कैस्टर नहीं दे रखा, खाली कैम्बर ही दे रखा है, और कैम्बर की ही एडजस्टमेंट करनी पड़ती है स्कॉर्पियो एन के अंदर। स्कॉर्पियो एन की अलाइनमेंट करने के लिए भाई बहुत समझदार मिस्त्री चाहिए, नहीं तो भाई जो थोड़ी बहुत सही भी अलाइनमेंट होगी ना वो भी आपकी बिगड़ जाएगी। इसलिए मैं वही बात है ना, मैं स्कॉर्पियन को ऐसे ही काम का किसी से भी अलाइनमेंट नहीं करवाता भाई, नहीं आती हुई उसकी सेट हर किसी के हाथ में। और भाई अगर आपका गुड़गांव का चक्कर है तो भाई यहीं करवा जाना, नहीं तो भाई एक बार कोई अपने शहर में कोई बढ़िया सा अलाइनमेंट वाला ढूंढ लो भाई। मैनुअल करने वाला बंदा मिल जाए ना तो मैनुअल वाला पकड़ लो भाई, उसको एक बार दिखा के देखो तो शायद आपकी बातचीत बन जाए। फास्ट इंडिकेटर वाला करवाना था, ये भी रह गया भाई। मतलब यार एक काम कराने निकल लो यार, बंदा ना उसी काम में रह जाता है। एक तो ट्रैफिक इतना हो जाता है, देख लो आप 2 घंटे तो हमारे को इसी में लग गए, और बैलेंसिंग होती तो 1 घंटा और ऐड करके मान लो तो 3-4 घंटे कहीं नहीं गए भाई। गाड़ी का एक काम कराने लग जाओ उसी में इतने लग जाते हैं। मतलब अलाइनमेंट बैलेंसिंग भी गाड़ी की ऐसी हो गई, गाड़ी की जैसे सर्विस हो रही हो। अब ये देखो हजार्ड लैम्प पे नॉर्मल चल रहा है, हजार्ड लैम्प कर दूं बंद, इंडिकेटर पे भग रहा है ना देखो। अब वैसे तो ये चीज दे रखी है साथ में, ये हमने लगवाई नहीं। अब एक भाई ने अपने कमेंट किया था विक्रम भाई फ्यूज बढ़ा दो। है अभिषेक भाई फ्यूज बढ़ाने से हो जाएगा कुछ? अरे अभिषेक भैया कैसे हो आप?
बढ़िया बढ़िया।
हाँ, कैमरे पे मिल लो। <laughs> पिंटू दाढ़ी वाड़ी बना के चिकना बन गए हैं, क्या बात है। हाँ कृष्णा आया कुछ समझ में है? कितने एम्पेयर का फ्यूज लगा हुआ है इस पे?
इंडिकेटर तो इस पे लिख नहीं रहा है, एक बार अंदर देखता हूँ।
इंडिकेटर का इधर नहीं होगा तो कहीं उधर होगा, अंदर होगा, अंदर वाले पे होगा। यहाँ हमने इसमें एक कनेक्शन दे भी रखा है मैंने एक फ्यूज में।
इधर।
हाँ ये एक इसमें दे रखा है कनेक्शन, इस वाले में इसका दे रखा है, DRL का दे रखा है, ताकि इग्निशन पे ऑन होना, ये इग्निशन पे है ना अभी, तो DRL on होने के लिए। ये तो है अपने पास दो, पर इसको ना तार छील के नहीं लगाएंगे भाई, इसको कपलर खोल के कपलर में लगाएंगे, अभिषेक भैया लगाएंगे तो। अरे हाँ बिल कहाँ है?
किसका नैनो का?
पैसे लेने याद ही नहीं रहते भैया के, कमाल के भैया है यार हैं। अरे यार अभिषेक ओके बजा रहा, तू डरा रहा है। लो भाई कई बार ऐसा होता है ना, करने कुछ जाते हैं हो कुछ जाता है। ग्रिल खोलने के चक्कर में धांगा लगा दिया, तार पाड़ दिए, ए तेरा भला हो जाए। चाइनीज जुगाड़ चाइनीज जुगाड़ ही होता है भाई साहब, कुछ नहीं। हटा दो भाई, हटा दो भैया, करा देना इनको, सोल्डिंग होती है ठीक है। अब तो बगैर ग्रिल के ले जानी पड़ेगी भाई घर, ऐसे ही घर जाके इसके दूसरे वाले लगाऊंगा जो आए थे कंपनी साथ वाले, वही लगाएंगे भाई अपना। ये वैसे ही बहुत तेज भागते थे, वो जुगाड़ करने का मेरा मन था नहीं भाई, छोड़ दो अब क्या करें, हटा दे भाई हटा दे, फिर कोई और चीज़ ढूंढेंगे भाई। भाई Jimny का कंडेंसर देखो झाग छोड़ रहा है, और ये झाग तब छोड़ता है जब कचरा हो, क्योंकि भाई वैसे तो केमिकल नहीं डालना चाहिए, नई गाड़ी है, 2-4 साल पुरानी हो जाए तब डालना चाहिए, लेकिन भाई इसका कंडेंसर काफ़ी चौक था। माँ अभिषेक भैया थोड़ा हाथ तो डाल दो इसमें केमिकल। हाँ साफ कर दे, मार दे कृष्णा, हाँ निकाल दे निकाल दे। हाँ अब निकली नीचे, देख मिट्टी वाला पानी अब निकला भाई, अब दिखने लगा, अब लग रहा है किसी नई गाड़ी का कंडेंसर है ये। भाई वही बात है ना, मारुति के यार्ड में कहीं खड़ी थी, फिर बाकी डीलर के यार्ड में पता नहीं वहाँ क्या क्या अत्याचार हुआ इन गाड़ियों के ऊपर, बेचारियों के ऊपर। एक बार में मारुति इसका भाई अगर रेट सही कर देता तो आज जो इतना डिस्काउंट देना पड़ रहा है Jimny के ऊपर वो देना नहीं पड़ता यार। भाई दिमाग थोड़ा सा ना खराब सा हो गया। देखो यार कुछ भी काम आप कराते हो ना यार और वो गलत पड़ जाए तो थोड़ा सा हो जाता है यार मूड सा खराब। वो कहते हैं ना नमाज पढ़ने गए थे रोज़े गले पड़ गए। ये देख लो भाई, ये होगी हमारी Jimny अब ऐसी। एक तो निकालते टाइम भाई साहब टूट गई वो ग्रिल, ठीक है, दूसरा भाई वो इंडिकेटर गए। ए देख लो भाई ये होगी हमारी Jimny ऐसे। खैर इसका एक फ़ायदा ये हो गया कि हमारे को ना जो अपना कंडेंसर है वो क्लियरली ऐसे दिख गया, और इस पर थोड़ा सा भाई साहब हल्का हा केमिकल लगा के, हालांकि इतना नहीं लगाना चाहिए, पूरा प्रेशर से साफ़ करा लिया। अब ये कहीं से भी चौक नहीं है। आज फ़ोन आया था मेरे पास मारुति के सर्विस से, उनके जीएम का खुद फ़ोन आया था फॉलोअप लेने के लिए। बोला सर आपका एसी का कुछ हुआ? मैं यार आपके एडवाइज़र ने तो कुछ फॉलोअप लिया नहीं। फिर पूरी स्टोरी मैंने कहानी पूरी डिटेल में समझाया उनको। तो बोले सर ठीक है हम आपकी Jimny का कंप्रेसर नया मंगवाते हैं और जो पार्ट आपके थे मैं यार वो तो मैं सर्विस पर लगवा लूँगा, जिस दिन आप मेरे गाड़ी का कंप्रेसर चेंज करोगे तब करा लूँगा। तो वही है भाई, ज़िंदगी में ना चलती रहती है भसड़ सी ना ये। और जो बंदा कुछ ज़्यादा प्यार करता है ना अपनी गाड़ी से, उसके साथ कुछ ज़्यादा भसड़ होती है, है ना। और ये बंदा देख लो भाई साहब वहाँ खड़ा है, पैसे कमाने में लगा रहता है, हैं? ये देख लो, देख रहे हो, गौर से देखो इस इंसान को, हैं कौन है ये इंसान। <laughs> भाग गया। ये अपना राहुल भाई है ना, नंबर वाला, जिससे आप नंबर्स लेते हो, मैं नंबर लेता हूँ, है ना, वही तो है ये। <laughs> कह रहा मैं नहीं आऊँगा, भाग रहा हूँ। कोई नहीं, कोई नहीं, भाग जा भाग जा, तेरा नंबर बता देता हूँ मैं, ठीक है। नंबर बता देता हूँ भाई 9919 505, इसके अलग से पैसे लगेंगे। <laughs> दूसरा भी भाई 7800598005, दोनों नंबर है इसके, ठीक है। मेरे नाम का डिस्काउंट जरूर लेना, ना दे तो ये, ठीक है, डिस्काउंट दे दो मेरे नाम का पक्का। शक्ल दिखा दूं इसकी तुम्हें? आ गया आ गया आ गया, भाग गया। पता नहीं इसका यार शर्म सी आती है, कहते भैया मेरी शक्ल मत दिखाओ बस, आप मैं काम कर दूंगा कोई, बस शक्ल मत दिखाओ मेरी। मैं चल कोई बात नहीं भाई मत दिखा। बोला जिस दिन मेरे मिलियंस फॉलोवर्स हो जाएंगे ना उस दिन दिखाऊंगा मैं शक्ल अपनी। चलो ठीक है माँ भाई, मैं मिलियंस फॉलोवर बनाने के लिए ना शक्ल भी दिखानी पड़ती है, समझा। <laughs> फिर पिछवाड़ा नहीं दिखाना, अगाड़ा दिखा। <laughs>